Hello friends, W S cube tech के इस प्रोग्रामिंग चैनल पर मैं मनीष केलोत आपको वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, c programming की इस Practical Series में आज का हमारा प्रोग्राम है program to calculate the area of circle in C programming language. Okay, so friends, हमें क्या करना है, circle का एरिया पता करना है कि क्या होता है, ठीक है। और circle का एरिया पता करने का फॉर्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पाई आर स्क्वायर, वेयर पाई की जो वैल्यू है फ्रेंड्स वो आप सबको शायद पता होगी, 22 divide by 7 that is three point one four one five nine and so on, ठीक है। और उसके बाद में जो यहाँ पे आर जो दे रखा है फ्रेंड्स वो है आपका circle का रेडियस, ठीक है। circle का रेडियस से हम क्या कर सकते हैं, circle का जो एरिया है वो पता कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी फॉर्मूले को हमें क्या करना है, इंप्लीमेंट करना है, ओके। और ये हमारे प्रोग्राम का पार्ट नहीं है, तो सबसे पहले तो मैं इस कोड को कमेंट कर देता हूँ यहाँ तक, ठीक है। ये मैंने कमेंट कर दिया है और कमेंट करने के बाद में जो है हम यहाँ से फ्रेंड्स प्रोग्रामिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स हमें एक वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, तो यहाँ पे ले लेता हूँ मैं फ्लोट, एक वेरिएबल ले लेता हूँ आर फॉर द रेडियस और एक ले लेते हैं हम एरिया, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स अगर आप चाहें तो पाई की जो वैल्यू है, ठीक है, वो वैसे तो यूजर से लेने का कोई सेंस नहीं है क्योंकि पाई की वैल्यू क्या है, फिक्स है। पाई की वैल्यू क्या है, फिक्स है, हमें पता है कि ये कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू कभी चेंज नहीं होनी है, ओके। तो आप क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे पाई की जो वैल्यू है उसको मैक्रो में डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप वेरिएबल में भी डिफाइन कर सकते हैं, बट हम मैक्रो में डिफाइन करेंगे, एक अच्छा तरीका है कांस्टेंट को रिप्रेजेंट करने का, ठीक है। सो हैश डिफाइन पाई की जो वैल्यू है फ्रेंड्स वो मैं यहाँ स्पेसिफाई करता हूँ, लेट्स से 3.14, ठीक है। ये मैंने डिसाइड की 3.14 पाई की वैल्यू, ठीक है, मैक्रो में डिफाइन कर दी है, ओके। अब इस पूरे प्रोग्राम में जहां जहां भी मैं पाई लिखूंगा उसकी वैल्यू 3.14 से क्या हो जाएगी, रिप्लेस हो जाएगी, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स अब हम जो है सबसे पहले तो हमने वेरिएबल का डिक्लेरेशन कर लिया है। अब हम इस वेरिएबल में क्या लेंगे, यूजर से इनपुट लेंगे, ठीक है। यूजर से हम इनपुट लेंगे, slash n enter the radius of circle, enter the radius of circle, ठीक है। ये मैंने यहाँ पर एक मैसेज दे दिया। अब इस जो है यहाँ पर मैं इनपुट लूंगा फ्रेंड्स, और जो रेडियस जो है फ्रेंड्स वो क्या है, फ्लोट में यहाँ पे मैंने ले रखी है, तो फॉर्मेट स्पेसिफायर में क्या लगाऊंगा यहाँ पर, परसेंटेज एफ, ठीक है। परसेंटेज एफ मैंने यहाँ फॉर्मेट स्पेसिफायर लगाया, और ये हमें किस में लेना है, आर में लेना है, तो एम परसेंट आर, ठीक है, ओके। नाउ फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, एरिया कैलकुलेट करना है। तो रेडियस आने के बाद में एरिया कैलकुलेट करना है, तो एरिया का फॉर्मूला क्या है, pi into R into R, ठीक है। सो पाई की वैल्यू हमने फिक्स कर दी है, ठीक है, 3.14, ओके। और उसके बाद में हमें क्या करना है, आर से मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको आर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है।
सो पाई आर स्क्वायर, ये पूरा फॉर्मूला हमने कैलकुलेट करके किसमें वैल्यू सेव कर दी है, एरिया नाम के वेरिएबल में, ठीक है। फाइनली जो है हम जो है एरिया को हम प्रिंट करवा देंगे, ठीक है। सो डबल कोट्स में मैं मैसेज लिख देता हूँ area of circle, ठीक है। जो भी circle का एरिया है वो हमें प्रिंट करवाना है और यहाँ पर मैं फॉर्मेट स्पेसिफायर दे देता हूँ परसेंटेज एफ, और परसेंटेज एफ जो है फ्रेंड्स वो रिप्लेस होगा किससे, एरिया वेरिएबल से, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है हमारा प्रोग्राम कंप्लीट होता है। अब मैं इसका आपको एग्जीक्यूशन शो करता हूँ। ये आप देखें रेडियस हमसे सबसे पहले यहाँ पे लेनी है, तो रेडियस की वैल्यू मैं देता हूँ लेट से फाइव, और आप देखें circle का जो एरिया है वो कितना आ रहा है 78.5 और six times zeros, five times zeros, ठीक है। तो अब जो है प्रिसीजन की वैल्यू हमें लेट से दो तक ही सेट करनी है कि पॉइंट के बाद में दो तक ही वैल्यू आए फ्रेंड्स। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो परसेंटेज एफ जो यहाँ दे रखा है उसमें आप यहाँ पे पॉइंट टू स्पेसिफाई कर दें। अब पॉइंट टू स्पेसिफाई करने से क्या होगा कि पॉइंट के बाद में दो तक ही वैल्यू आएंगी, इसके बाद में फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं आएंगी, ठीक है। तो मैं इस प्रोग्राम को फ्रेंड्स वापस से रन करता हूँ और लेट्स से अगेन मैं circle की जो रेडियस है उसकी वैल्यू फाइव देता हूँ और इसको हम एग्जीक्यूट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देखें एरिया कितना आ रहा है 78.50, ठीक है। तो एज पर योर डिमांड कि आप यहाँ पर जो प्रिसीजन की वैल्यू है वो पॉइंट के बाद में टू रखना चाहते हैं, थ्री रखना चाहते हैं, फोर रखना चाहते हैं, जितना भी आप रखना चाहते हैं वो दे सकते हैं। लेकिन बाय डिफॉल्ट अगर आप नहीं देंगे तो यहाँ पर सिक्स प्रिसीजन तक जो है वो वैल्यू प्रिंट होगी, ठीक है। आपकी डिमांड है कि सिक्स प्रिसीजन तक वैल्यू चाहिए तो आप कुछ भी ना लिखें, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पॉइंट के बाद में दो तक की वैल्यू आए या तीन तक की वैल्यू आए तो आपको परसेंटेज एफ के पहले पॉइंट टू या पॉइंट थ्री स्पेसिफाई करने की जरूरत है, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक है, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है। और फ्रेंड्स जैसा कि यहाँ पर जो है आपने थर्ड वेरिएबल यूज में लिया है, ठीक है, थर्ड वेरिएबल हमने यूज में लिया है यहाँ पर। तो अब थर्ड वेरिएबल हमने यूज में नहीं लेके अगर मैं डायरेक्ट यहाँ पे ये कैलकुलेशन करूँ तो भी हमारा रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। डायरेक्ट हम एक्सप्रेशन भी यहाँ पे लिख सकते हैं, हमें जो एरिया नाम का जो वेरिएबल है उसकी हमें नीड नहीं है, ठीक है। प्रिंटफ में आप डायरेक्ट यहाँ पर एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अब मैं इसको वापस से फ्रेंड्स एग्जीक्यूट करता हूँ और जो रेडियस है उसकी वैल्यू मैं फाइव देता हूँ, तो फ्रेंड्स देखें आउटपुट कितना आ रहा है 78.50। आउटपुट वही आ रहा है, आउटपुट में कोई चेंजेस नहीं है।
ठीक है, इसका मतलब क्या है कि आप ये जो एरिया जो वेरिएबल है इसको ना भी लें तो भी फ्रेंड्स ये हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाएगा। डायरेक्ट जो एक्सप्रेशन है pi into R into R, ये डायरेक्ट जो एक्सप्रेशन है ये आप प्रिंटफ में लिख के अपना आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये था प्रोग्राम और जिसमें हमने देखिए यहाँ पर हमने एक मैक्रो स्पेसिफाई किया। अगर आप चाहते हैं कि मैक्रो स्पेसिफाई ना करें तो यहाँ पे फ्रेंड्स आप एक पाई वेरिएबल ले लें, ठीक है, और उसकी वैल्यू आप जो है 3.14 सेट कर दें। बट फ्रेंड्स हमको पता है कि ये जो पाई की वैल्यू है ये यूनिवर्सल फिक्स है, इसमें कभी भी चेंजेस नहीं होना है। तो जो फिक्स है, जो कांस्टेंट है, उसको बेटर आप जो है मैक्रो में स्पेसिफाई करें, कॉन्स्ट वेरिएबल से स्पेसिफाई करें, इनम से स्पेसिफाई करें। ये कुछ कांस्टेंट्स को रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं। उसमें से भी आप जो है मैक्रो यूज करके पूरे प्रोग्राम में जब भी आप जो है पाई लिखेंगे वो 3.1 से रिप्लेस हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये था प्रोग्राम जिसके थ्रू हमने क्या किया, circle का जो है एरिया कैलकुलेट किया है with the help of the radius of circle. ठीक है, तो फ्रेंड्स आई होप कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम से जो हमारा आज का कंसेप्ट है आपको समझ में आया होगा। Friends thank you so much watching this video.